मुझे प्लेकर चैनल में आपका स्वागत है मैं सुनेल कुमार पिर से आपके लिए लेकर आपके इंट्रस्टिंग वीडियो तो आज हम बात करेंगे रेडमी की तरफ से लॉच्च किये हुए दो पावर बैंक के बारे में दरसर रेडमी ने दो पावर बैंक लौच किये हुए है एक रहता है 10,000 mAh का दूसर रहता है 20,000 mAh का उनकी कुछ डिटेल है जो मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह के फिचर्स के साथ वो लौच हुए है साथ के साथ आने वाली नेक्स्ट वीडियो में हम उसकी करेंगे अंगोक्सिंग और कंपैरिजन दूसरे पावर बैंक के साथ में कि हमारा जो पावर बैंक आया है वो किस तरह कर रहेगा तो चलिए अब हम जान लेते हैं कि किस तरह की कंफिगरेशन के साथ वो पावर बैंक लोच हुए है अगर आपने अभी तक हमारे चैनल दीमेजिक लेकर को सब्सक्राइब नहीं किया है रेडमी पावर बैंक 10,000 MHz या 20,000 MHz उसके बाद अगर मैं 10,000 MHz पावर बैंक के और चलूँ तो उसमें हमें 10W Fast Charging मिलती है जबकि 20,000 MHz में 18W Fast Charging मिलेगी चलिए अब हम चलते हैं इनके पोर्ट के बारे में तो जो हमारे power bank launch हुए हैं इनमें हमें dual port मिलेंगे input के लिए यानि की C type की जो cable है उससे भी हम इस power bank को charge कर सकती है और जो हमारी micro USB की cable है उससे भी charge कर सकती है और output के लिए भी हमें 2 ports देखने को मिलेंगे जो की रहती है USB A की देन अगर मैं चलो इसकी circuit layer protection की ओर तो दोनों ही power bank में हमें 12 circuit layer protection देखने को मिल जाती है उसके बाद दोनों ही power bank में lithium polymer की battery का use किया हुआ है कोई cell वगेरा का use नहीं किया इन्होंने जो अब power bank launch कियो हैं दरसल उनकी body बनाई हुई है plastic material की जब कि जो पहले power bank थे 2i वगेरा उनमें हमें metal body देखने को मिल जाती थी तब कि 10,000 mAh में metal body थी और 20,000 mAh में तो तब भी plastic body थी तो अब हम चलते हैं इसमें एक mode है जिसको इन्होंने बोला है low charging mode तो इस mode की मदद से हमारे जो band होते हैं smart band या bluetooth होता है कुछी इस तरह है कि जो छोटे छोटे gadget होते हैं उनको charge कर सकते हैं उसके लिए हमें power bank में एक button मिलता है जो उसको double tab करना है तो उसके बाद low charging mode में वो चला जाएगा और हमारे जो छोटे gadget होते हैं उनको हम compatibly charge कर पाएंगे उसके बाद अगर मैं बात करूँ input की तो हमारे इस power bank में 10 वोट यानि कि 10,000 mAh का जो power bank है उसमें 2.1 ampere और 10 वोट force charging input हम दे सकते हैं उसके बाद अगर मैं बात करूँ output की 10,000 mAh के power bank की तो इसमें हमें 2.4 ampere से लेके 2.1 ampere तक charge कर पाएंगे यानि कि अगर हमें एक single phone को charge कर रहे हैं तो यह हमें output देगा 2.4 ampere अगर हम 2 mobile phone charge कर रहे हैं तो यह output देगा 2.1 ampere अगर मैं चलोँ प्राइस के बारे में तो 10,000 mAh का power bank है वो मिलेगा हमें 800 रुपए का तो चलिए अगर हम कुछ detail जो इसकी miss कर चुके है 20,000 mAh के power bank की वो मैं बता देता हूँ जो हमारा 20,000 mAh का power bank है वो 18 watt fast charging है उसके बाद उसमें output हमें maximum 3.6 ampere तक मिलेगी यानि कि हमारे 10,000 mAh के power bank से थोड़ा fast रहेगा उसके बाद इन्होंने जो pricing रखी हुई है 20,000 mAh power bank की वो रहती है 14,90 रुपए तो कुछ इस तरह हैं कि हमारे power bank launch हुए है मेरे काल तो आपको पता लग गया होगा कि किस तरह हैं कि इनकी features या detail रहेगी तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी और फायदे मन लगी तो इस वीडियो को like करना नहीं बोले और कुछ इस तरह हैं कि interesting वीडियो देखने के लिए हमारे channel the magical app को subscribe कर लेजिए क्योंकि इन future मैं आपके लिए लेकर आता रहूँगा कुछ इस तरह हैं कि interesting वीडियो तो तब तक हसते रहे हसाते रहे